हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई। डेली हमारी शाम को मुलाकात होती है इस नए चैनल Maths Concept King पर, नए नए कंसेप्ट के साथ या एग्जाम में आए हुए यूनिक और लेटेस्ट सवालों के साथ। और इसी सीरीज में सीरीज आपकी कंटिन्यू रहेगी जब तक हमारी सांसें चल रही हैं तब तक। टीसीएस ने अभी जो हमारा लेटेस्ट पेपर हुआ है आईसीआर का, सिलेक्शन पोस्ट का, उसमें LCM HCF के जो लेटेस्ट सवाल पूछे गए हैं बढ़िया बढ़िया लैंग्वेज के, वो मैं आपको करवाऊंगा और मैं उनका वही सॉल्यूशन आपको सिखाऊंगा जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जैसा आपको पेपर में करना चाहिए। आप में से ज्यादातर किसी भी बच्चे ने सवाल नहीं सॉल्व किए होंगे, आप मेरे साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश करो और आप देखो कि जो तरीके मैं कर रहा हूं सवालों को उड़ाने के, क्या आप वैसे ही कर रहे हो? अगर आप वैसे नहीं कर रहे हो तो आपको सीरियस होकर पढ़ने की जरूरत है कि अब सारा खेल जो है वो जल्दी करने का रह गया है। ठीक है जी, इन सभी सवालों की पीडीएफ आपको हमारे इस Telegram Channel पे मिलेगी। Maths by Gagan Pratap Telegram channel का नाम है। आपको इस पे और भी प्रीवियस ईयर एग्जाम की पीडीएफ मिल जाएंगी और आपको इस पे अदर नोटिफिकेशन जो भी आती है एसएससी की तरफ से किसी भी एग्जाम्स की, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ठीक है ना, Telegram Channel का फायदा यह है कि आप यहां से लेटेस्ट जो भी पेपर हुआ उसकी पीडीएफ चैप्टर वाइज आपको मिल जाती है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगी। चैप्टर वाइज पीडीएफ डाउनलोड करके खुद से सॉल्व कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, आपको कोई बुक लेने की भी जरूरत नहीं है। बहुत सारा कंटेंट इस पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है। ठीक है भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस लिंक पे क्लिक करो और जाके Telegram Channel को सभी बच्चे ज्वाइन कर लें चुपचाप। ठीक है जी, अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे सवाल टीसीएस ने पूछे गए, जैसे कि सवाल नंबर वन, वीडियो पॉज करो, मेरे साथ साथ सॉल्व करो, सात क्वेश्चन है टोटल। ठीक है, क्योंकि LCM HCF का हर शिफ्ट में एक ही सवाल आता है, ये बनाएगा बच्चों। माना x वह सबसे छोटी संख्या है जिसे चौंतीस, अड़तीस और पचासी से डिवाइड करने पर शेषफल क्रमशः है पच्चीस, उनतीस और छिहत्तर होता है। X 21 से डिविजिबल है तो आपसे पूछा x के अंकों का योग, ज्यादातर यही पूछता है कि x के अंकों का योग बताओ। देखिएगा, इस सवाल को सॉल्व आप सभी लोग करना जानते हैं, लेकिन हम पहले देखेंगे कि जल्दी कैसे सॉल्व होगा। X 21 से डिविजिबल है भाई, अगर कोई संख्या 21 से कट रही है तो 21 का ही फैक्टर होता है तीन और सात, वो संख्या तीन से भी डिवाइड होनी चाहिए, सात से भी डिवाइड होनी चाहिए। बच्चों अगर कोई संख्या तीन से डिवाइड हो रही है तो उसके अंकों का जो योग है वो तीन से डिविजिबल होगा। तीन का डिविजिबिलिटी रूल, कोई संख्या तीन से तभी कटेगी जब उसके अंकों का योग तीन से कटता हो। अगर संख्या इक्कीस से कट रही है तो तीन से भी कटेगी, यानी कि संख्या के अंकों का योग तीन से कटने वाला होना चाहिए। छब्बीस तीन से नहीं कटता, ना पच्चीस कटता है, ना तेईस कटता है। अकेला एक ही ऑप्शन दे रखा है चौबीस जो तीन से डिविजिबल है। यही सवाल का आंसर होगा, चेक करके देख लीजिएगा, यही आएगा। तो पेपर में यह सवाल आएगा तो आप ऐसे करना था, आपको मात्र एक सेकंड में सवाल को मार्क करना था। ये एग्जैक्ट सवाल, एग्जैक्ट ऑप्शन है जो पेपर में दिए गए हैं। एग्जामिनर जानबूझ के ऐसे ऑप्शन देता है। जैसे वाला सवाल देखेंगे, सवाल नंबर दो, आईसीआर टेक्नीशियन का, चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो पंद्रह, इक्कीस, छत्तीस और बयालीस से कंप्लीटली डिविजिबल हो। आपको पहले इनका एलसीएम निकालना है, फिर एलसीएम को चार अंकों तक खींच देना है टांग पकड़ के उसकी।
अब देखो इतनी मेहनत तो मैं करूंगा नहीं, मुझे पता है कि वह संख्या चाहिए जो 15 से भी कटे, 21 से भी, 36 से भी और 42 से भी। 36 का मतलब 4 और 9, संख्या ऐसी होनी चाहिए जो 4 से भी कटे और 9 से भी कटे। अब मेरे दोस्तों देखो ये 4 से कटता है, लास्ट के दो अंक, लास्ट के दो अंक 30 है, 4 से नहीं कटता, लास्ट के दो अंक 70 है, 4 से नहीं कटता, लास्ट के दो अंक 60 4 से कटता है। भाई इजी नंबर को पिक करा करो ना, सबसे आसान 9 का डिविजिबिलिटी रूल है 9। भाई 9 का डिविजिबिलिटी रूल मतलब डिजिटल सम 9। अगर कोई संख्या 36 से कट रही है तो 9 से भी कटेगी, 9 से कटेगी तो डिजिटल सम 9, 8 8 16 2 18, 18 मतलब डिजिटल सम 9 हो गया। अभी यहां पे देखेंगे 8 8 16 6 22, डिजिटल सम 4। ये आंसर नहीं, इस सवाल का आंसर ये आ गया। एग्जाम में आपको केवल इतना ही करना है, ज्यादा तकलीफ अपनी उंगलियों को और दिमाग को ना दे बिल्कुल भी, ये बताइएगा। सवाल नंबर 3, ये बहुत अच्छा सवाल है जो पूछा है मेरे दोस्तों। यदि x और 221 का HCF 3x minus one eighty seven के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है तो निम्न में से कौन सा x का मान हो सकता है? बोला है यदि x और 221 का जो HCF है इस फॉर्म में लिखा जा सकता है तो what is what can be the possible value of x। देखो प्यारे दोस्त, x और 221, ये 221 का क्या मतलब? 221 और बहुत प्यारा नंबर है भैया। 221 का मतलब है तेरह गुणा सत्रह, तो 221 को मेरे दोस्तों तेरह गुणा सत्रह ऐसे लिख सकते हैं मेरे प्यारे भैया। आप बोलोगे हाँ जी सर। अब तेरह और सत्रह दोनों ही मेरे दोस्तों आपस में को प्राइम नंबर है। अब एक नंबर है x, दूसरा है तेरह गुणा सत्रह। अब इनका HCF क्या आ सकता है मेरे दोस्तों? एक तो तरीका यह है कि इन दोनों में कुछ भी कॉमन ना हो, इनके HCF एक आ जाए। एक ही कि इन दोनों में तेरह कॉमन आ जाए, तेरह HCF बन जाए। दूस, दूसरा तरीका कि इन दोनों में सत्रह कॉमन आए, सत्रह HCF बन जाए। इसके अलावा तो और कोई रास्ता नहीं है, ठीक है भाई। हालांकि 221 भी हो सकता है, बट 221 HCF लेंगे तो भाई x का मान काफी बड़ा हो जाएगा, वो पॉसिबल नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है जी। चलो मेरे प्यारे भाई, अगर मैं HCF को 1 मानता हूं तो 3x minus one eighty seven को अगर मैं यहां से 1 रखूंगा तो x की वैल्यू आएगी 188 upon three. 188 upon three is not divisible by x। भाई x का मान क्या आएगा मेरे दोस्तों यहां से 188 बाई 3 के नंबर 3 से कटता है, नहीं कटता, यानी कि ये पॉसिबल है ही नहीं। अगर मैं x का मान तेरह मानता हूं, सो सॉरी अगर मैं HCF को तेरह मानता हूं, 3x minus one eighty seven को अगर मैं तेरह मानता हूं तो x का मान आएगा यहां से 187 प्लस तेरह, दो सौ बटे तीन, दो सौ भी तीन से डिवाइड नहीं होता, यानी कि ये भी पॉसिबल नहीं है।
समझ में आया? अगर यानी कि मेरे पास फिर यही बचा होगा, यहीं से उत्तर आना चाहिए three x minus one eighty seven बराबर अगर मैं सेवनटीन मानता हूं कि भाई इन दोनों का x का और दो सौ इक्कीस का जो एचसीएफ है वो सत्रह है, तो three x minus one eighty seven सत्रह, तो ऐसे x का मान आएगा वन एट्टी सेवन प्लस सत्रह, पहले तेरह जोड़ेंगे दो सौ फिर चार, यानी कि दो सौ चार बटे तीन, तो आएगा तीन चिंग अट्ठारह, दो तीन अट्ठे चौबीस, सिक्सटी एट। तो x का मान सिक्सटी एट आया है और ये ऑप्शन में दिखाई भी दे रहा है, यानी कि x की जो है मेरे दोस्तों एक वैल्यू सिक्सटी एट हो सकती है। क्या बेहतरीन सवाल मेरे दोस्तों एग्जामिनर ने बनाया है। तो पहले आपको दो सौ इक्कीस के जो है फैक्टर करने पड़ेंगे। अब इन दोनों का एचसीएफ या तो वन हो सकता है या दोनों में तेरह कॉमन मिल जाए सत्रह। वन तेरह पे बात नहीं बनी, जैसे मैंने सेवनटीन को चेक किया तो एक्स की वैल्यू सिक्सटी एट इंटीजर आ रही है जो ऑप्शन में भी है। ठीक है, अब इस सवाल को आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, वन बाई वन एक एक ऑप्शन चेक करना होगा। चलो यहां तो सिक्सटी एट पहला ही ऑप्शन है। एक्चुअली जब पेपर लिया जाता है एसएससी जब पेपर लेते हो तो ऑप्शन भी शिफ्टों में सफल होते हैं, हर एक ऑप्शन को चेक करेंगे समय लगेगा। तो यही जो है ऑब्जर्वेशन वाला तरीका ही सवाल के लिए बेस्ट था। तो क्या नया सवाल बना, इससे पहले कभी भी एग्जामिनर ने ऐसे तरीके से सवाल नहीं पूछा है। मजा आया करके। अगला सवाल आप करके बताओ, खुद से करने की कोशिश करो कि x वह सबसे छोटी संख्या है जिसे उन्नीस, बीस और पच्चीस से डिवाइड करने पर रिमाइंडर चार, पांच और दस बचता है। Y चौबीस, बत्तीस और अड़तालीस का एचसीएफ है x minus Y cube. देखो सवाल आसान है बट एक ही सवाल में दो छोटे छोटे सवालों को मिक्स कर दिया है। X वह सबसे छोटी संख्या है मेरे दोस्तों जिसे उन्नीस, बीस, पच्चीस से भाग करने पर शेषफल चार, पांच और दस बचता है। तो x क्या होगा मेरे दोस्तों, x लेना पड़ेगा उन्नीस, बीस और पच्चीस का एलसीएम। कंसेप्ट लिख दे रहा हूं। देखो यहां पे डाटा ऐसा सेट है कि डिफरेंस सेम है, उन्नीस से भाग करने पर रिमाइंडर चार है, पंद्रह का डिफरेंस, बीस पांच के बीच में पंद्रह का डिफरेंस, पच्चीस दस के बीच में पंद्रह का डिफरेंस, माइनस पंद्रह, उन्नीस बीस और पच्चीस का एलसीएम माइनस कॉमन डिफरेंस यहां पे पंद्रह। अब इसका एलसीएम लेना मुश्किल नहीं है। देखो जिनका एलसीएम आप जानते हो उनका ले लो, बीस और पच्चीस दोनों से कटने वाला नंबर सौ है, सौ। अब उन्नीस तो मेरे दोस्तों सौ से उन्नीस तो नहीं काटेगा सौ को, तो उन्नीस से भी गुणा करनी पड़ेगी, यानी कि उन्नीस सौ। तो उन्नीस सौ माइनस पंद्रह यानी कि ये आ गया जी एक्स का मान वन एट एट फाइव। अब माइनस मुझे y का मान निकालना है, y चौबीस बत्तीस अड़तालीस के से कोई अंधा भी देख के बता देगा कि चौबीस बत्तीस अड़तालीस तीनों को काटने वाला नंबर है आठ। आठ ही वह नंबर है सबसे बड़ा जो तीनों को काटता हो, और आठ का क्यूब मेरे दोस्तों पांच सौ बारह, ये हमें माइनस करना है, एंड में आएगा थ्री, ये आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों।
पांच माइनस दो थ्री। ठीक है भाई, पूरा घटाने की इसमें आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। ये वाला सवाल आप करके बताएंगे, सवाल नंबर है पांच। देखो लेटेस्ट सवाल, इस चैनल का फायदा यही है कि अगर आप इसको सब्सक्राइब कर लोगे तो जो भी लेटेस्ट सवाल पूछे जा रहे हैं उनकी प्रैक्टिस मैं ही आपको करवा दूंगा, तो आपका वो रिसर्च वाला काम भी मैंने कम कर दिया। मान लो कि एक्स वह सबसे छोटी संख्या जिसे सोलह, बीस, पैंतीस और बयालीस से डिवाइड करने पर रिमाइंडर दस, चौदह, उनतीस और छत्तीस बचता है। एक्स तेरह से डिविजिबल है तो एक्स का मान किसके बीच में है? देखो एक्स का मान पूछता या एक्स के अंकों का योग पूछता तो हम ऑप्शन से जुगाड़ बिठाते। पूछा एक्स का मान किसके बीच में है, इसका मतलब ये तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा। कंसेप्ट वही है पिछले सवाल वाला, भाई एक्स की वैल्यू क्या होगी? एक्स ऐसी संख्या होनी चाहिए सबसे छोटी जो सोलह, बीस, पैंतीस, बयालीस से भाग करने पर दस, चौदह, उनतीस, छत्तीस रिमाइंडर दे। तो आप पहले निकालो इनका एलसीएम, सोलह का, बीस का, पैंतीस का, बयालीस का। अब बताओ भैया क्या आएगा, जल्दी से आपको बताना है। देखो आप देख सकते हैं कि बीस और पैंतीस और बयालीस का तो इजीली मिल गया चार सौ बीस। अभी पैंतीस और बयालीस का दो सौ दस हो जाता है मेरे दोस्तों, और ये आपका बीस बीस में आ रहा है तो चार सौ बीस। चार सौ बीस में सोलह का, सोलह का मतलब होता है चार चौक चार, चार गुणा चार, तो चार सौ बीस में एक चार तो आता है, दूसरे चार की कमी है तो दूसरे चार से भी गुणा करनी पड़ेगी, यानी कि सोलह सौ अस्सी। सोलह सौ अस्सी प्यारे बच्चे वो संख्या जो इन चारों से डिवाइड होती है। अच्छा, इनसे डिवाइड होने पर रिमाइंडर भी अलग अलग आना चाहिए, पर डिफरेंस सेम है। सोलह से भाग करने पर रिमाइंडर दस है, छह का डिफरेंस। बीस से भाग करने पर शेषफल चौदह, छह का डिफरेंस। पैंतीस उनतीस के बीच में छह का डिफरेंस, बयालीस छत्तीस के बीच में छह का डिफरेंस। तो एक्स का मान होगा सोलह सौ अस्सी multiply by k minus common difference छह, ये एक्स की वैल्यू होगी। जहां के का मान आप अपनी डिमांड के हिसाब से रखोगे। देखो दो शर्तें यहां पे, एक्स का मान सबसे छोटा होना चाहिए, दूसरी शर्त एक्स तेरह से डिविजिबल होना चाहिए। मतलब मुझे के की वैल्यू ऐसी लेनी है कि एक्स सबसे छोटा भी हो और तेरह से भी कटे। तो भाई तेरह से कटना चाहिए तो सोलह सौ अस्सी को हम तेरह से भाग लेते, भाग दे लेते हैं भैया। तेरह कम तेरह, तीन आठ, तेरह दूनी छब्बीस है भाई, और कितना बच जाएगा मेरे दोस्तों यहां पे आपका छब्बीस के बाद बारह बच जाएगा, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, थ्री, थ्री के माइनस सिक्स आ गया। समझ में? इस नंबर को तेरह से भाग दिया, तेरह से भाग करने पर ये रिमाइंडर बचा तेरह से भाग करने पर। तो मुझे के की वैल्यू दोस्तों ऐसी लेनी है, के की जगह ऐसी वैल्यू रखनी कि नंबर तेरह से कट जाए, ऐसी वैल्यू मुझे के की रखनी है। जैसे सोलह सौ अस्सी को तेरह से भाग देना, तो एक तरीका यह भी है कि सोलह सौ अस्सी में जैसे तेरह सौ कट जाएगा, तेरह सौ तो कट गया मेरे दोस्तों, फिर बचा 380। अब 380 को 13 से भाग देंगे तो 390 चला जाएगा, तेरह तीन उनतालीस, तीन सौ नब्बे, रिमाइंडर बचेगा माइनस दस। नेगेटिव रिमाइंडर माइनस दस है तो पॉजिटिव रिमाइंडर 3 हो जाएगा 13 से। तो भाई इस नंबर को 13 से भाग किया, ये रिमाइंडर आया है। मैं के की जगह क्या रखूं कि ये 13 से कटे, एक रखने पर नहीं कटेगा, 2। अगर मैं यहां पे के की जगह 2 रखूंगा तो ये हो जाएगा 6 माइनस छः जीरो, और 0 एक ऐसा नंबर है जो हर किसी से डिवाइड होता है, तो के की मिनिमम वैल्यू मैं यहां पे 2 रखूंगा। तो x का मान आएगा 1680 का दोगुना मेरे प्यारे भैया, यानी कि 3200 और 160, 3360 में से 6 घटाएंगे 3354 x की वैल्यू आएगी। 3200 और 160 माइनस छह एक सौ चौवन, यानी कि 3350 और 3360 के बीच में आंसर है ए ऑप्शन। बहुत प्यारा सवाल है, डिटेल में मैंने आपको बना के दिखा दिया जी। यदि जी सबसे बड़ी संख्या है जिससे 1474, 1859 और 242 को डिवाइड करने पर शेषफल 11 आता है, तो जी के अंकों का योग बताओ। ठीक है, अगर आपको समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, सवालों का लेवल अच्छा लग रहा है, तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें। जी वह सबसे बड़ा नंबर है जिससे इसको भाग लगाऊं या इसको डिवाइड करूं या इसको डिवाइड करूं तो शेषफल 11 आए। तो जी की वैल्यू नहीं पूछी, जी की वैल्यू पूछता तो टुच्चा सवाल होता, ऑप्शन से चेक कर लेते। जी के अंकों का योग पूछा है, तो भाई एक नंबर है जिससे इन तीनों को भाग करने पर शेषफल 11 आता है। इसका मतलब यह है कि अगर मैं इन तीनों में से 11 घटा दूंगा तो जी इन तीनों को कंप्लीटली डिवाइड करेगा। ये आएगा 1463, ये हो जाएगा मेरे दोस्तों 1848 और ये हो जाएगा जी आपका 231। ये हो जाएगा, आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया। यानी कि जी वो सबसे बड़ा नंबर होगा जो इन तीनों को कंप्लीटली डिवाइड करता है, यानी कि जो हमारा नंबर जी होगा वो इन तीनों का एचसीएफ होगा। भाई इन तीनों को भाग करने पर शेषफल 11 बच रहा है जी से, तो अगर मैं इन तीनों में से 11 घटा दूं तो यानी कि जी उन सबको कंप्लीटली डिवाइड करेगा। यानी कि एचसीएफ एक वह बड़ी से बड़ी संख्या बताने जो इसको भी डिवाइड करे, इसको भी और इसको भी। सबसे छोटा नंबर 231 दिख रहा है, मासूम सा, इसी को पकड़ लेते हैं 231। अब 231 किससे, 231 क्या है मेरे दोस्तों? 231 बहुत प्यारा नंबर है, तीन गुणा सात गुणा ग्यारह। आप बोलोगे सर कैसे पता चला? एग्जाम आजकल डिविजिबिलिटी रूल पे भी सवाल पूछ रहा है ना कि अगर कोई संख्या 3 7 11 से कटती है तो बताओ क्या क्या सवाल बना देता है। तो तीन गुणा सात गुणा ग्यारह ही दो सौ इकतीस है। 3 से कट रहा है, तीन सत्ते इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस और 77 मतलब सात गुणा ग्यारह।
अब मेरे दोस्तों यानी कि एचसीएफ जो होगा इन तीनों का ही एक मिला जुला हिस्सा होगा मेरे दोस्तों, इन्हीं की मिली भगत से एचसीएफ बनेगा। अब तीन क्या नंबर तीन से कटते हैं, ये तीन से नहीं कटता, छह तीन नौ ये पांच आ रहा है अभी तो, यानी कि ये तो होगा नहीं, ये बचा सात। सात से ये नंबर कटता है, सात से नंबर कटता है चौदह सौ और चार सौ अड़तालीस, सात छिंग बयालीस, सात हाँ जी कटता है। ग्यारह से, ग्यारह से नंबर कटता है छह एक सात चार तीन सात, ग्यारह से नंबर चार एक पांच और सोलह, सोलह माइनस पांच ग्यारह, यानी कि सेवेंटी सेवन आ गया। सेवेंटी सेवन इसको तो डिवाइड करेगा, इसका बच्चा है, ये दोनों नंबर सात से कट रहे हैं, दोनों नंबर ग्यारह से भी कट रहे हैं, ये तीन से नहीं कट रहा, यानी कि तीन तो आएगा नहीं एचसीएफ में, तो इनका एचसीएफ आएगा सेवेंटी सेवन और सेवेंटी सेवन के अंकों का योग आएगा सात सात चौदह। चौदह सवाल का आंसर है। बहुत प्यारा सवाल है, ऐसे निकालते हैं एचसीएफ, ठीक है ना, सिंपल को कि यहां पे नंबर इजी है मेरे दोस्तों। आगे चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, सवाल नंबर सात। जरा इस सवाल को बनाने की कोशिश करो। बोला है जब सात सौ बावन, सोलह सौ चार और तीन हजार पिचानवे को एक दो अंकों की संख्या, एक दो डिजिट नंबर एक्स से डिवाइड किया जाता है तो हर केस में रिमाइंडर वाई आता है। यानी कि चाहे आप इसको भाग करो, चाहे इसको भाग करो, चाहे इसको, एक दो अंकों की स्पेशल संख्या एक्स कि हर केस में रिमाइंडर सेम आएगा वाई। तो three x minus two y का मान पूछा है, तो आपको पहले संख्या एक्स भी पता लगानी पड़ेगी और वो रिमाइंडर भी पता लगाना पड़ेगा। तो भाई इस सवाल की टेक्निक आप जानते हो कि वह संख्या कौन सी है मेरे प्यारे भाई जो इन तीनों को भाग करने पर सेम रिमाइंडर दे, इन तीनों को डिवाइड करने पर वह संख्या। चलो वह संख्या होती है मेरे दोस्तों, दो दो का पेयर बना के डिफरेंस लो, यानी कि दो, ये पांच और ये आठ सौ बावन। भाई यहां पे इनका डिफरेंस कितना आएगा, एक और नौ और ये वन फोर नाइन वन, ठीक है भाई। और यहां पे इनका डिफरेंस कितना आएगा मेरे दोस्तों, थ्री, नौ में से पांच गया चार और तीस में सात गया तीस, यानी कि वो संख्या होगी इनका एचसीएफ। अगर दो दो का पेयर बना के आपको डिफरेंस लेना है तो डिफरेंस लेने पर जो वैल्यूज आएंगी इनका एचसीएफ वह सबसे बड़ी संख्या होगी, वो सबसे बड़ी संख्या आ जाएगी जो इन तीनों को भाग करने पर सेम रिमाइंडर देगी। मुझे इनका एचसीएफ निकालना है। सबसे छोटा नंबर ये है, ये तो इवन नंबर है, ये दोनों ऑड नंबर हैं, यानी कि एचसीएफ भी ऑड आना चाहिए। तो आठ सौ बावन में चार छुपा हुआ है, अगर मैं चार हटा लूं तो दो सौ तेरह, दो सौ तेरह इसको भी डिवाइड कर रहा है, इसको भी डिवाइड कर रहा है सात बार, दो सौ तेरह कम दो सौ तेरह बचा इक्कीस, इसको भी ग्यारह बार, यानी कि दो सौ तेरह ही इन तीनों संख्याओं का एचसीएफ है, दो सौ तेरह।
लेकिन 213 दो अंकों की संख्या थोड़ा है। 213 तो मैंने वो पता लगा लिया कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जो इन तीनों को भाग करने पर सेम शेषफल देती है। आपको निकालनी है दो अंकों की संख्या। 213 का ऐसा कौन सा फैक्टर है जो दो अंकों का हो, तो 3 इंटू सेवेंटी वन होता है। भाई 213 तीन से कटने वाला नंबर है ना, मैंने कैसे पता लगा तीन से कट रही हो कि इसमें 21 आ रहा है और 3 आ रहा है, यानी कि 71 ही इसका अकेला दो अंकों का एक फैक्टर है। तो 71 एक ऐसी दो अंकों की संख्या, चाहे इसको भाग करो चाहे इसको चाहे इसको, सेम शेषफल आएगा। तो x का मान तो आ गया 71। अब आपको निकालना है y। अब जैसे 752 है, 752 को 71 से भाग करूंगा तो 10 बार चला जाएगा, 710 कितना बच जाएगा मेरे दोस्तों 42। तो सेम रिमाइंडर आ जाएगा आपका 42। तो 71 से चाहे इसको भाग करो चाहे इसको चाहे इसको, सेम रिमाइंडर आएगा मेरे दोस्तों 42 42 42। आपसे ये पूछा है three x minus two y, x का मान 71 है, 71 थ्री ज़ा टू वन थ्री, वाई 42 है, बयालीस दूनी चौरासी, तो एंड में 9 आएगा मेरे दोस्तों। ये आंसर है। बेहतरीन सवाल, बताओ मजा आया कि नहीं आया? तो जबरदस्त क्वेश्चन एग्जामिनर बना रहा है LCM HCF के। इसमें कुछ सवाल ऐसे जो एक सेकंड में हो जा रहे हैं, लेकिन कुछ सवाल ऐसे भी हैं जिनमें आपको 40-50 सेकंड या एक मिनट भी लग जाएगा, आपको पूरा बनाना पड़ेगा। लेकिन आपकी अप्रोच बहुत ही क्रिस्प और शॉर्ट होनी चाहिए, ठीक है जी। अब 2023 के आंसर की आ ही चुकी, अब आपके मन में कोई डाउट नहीं रहा होगा कि मेरे कितने नंबर आने वाले हैं। कट ऑफ जो है 130 से प्लस ही जाएगी। आपका स्कोर इसके आसपास बन रहा है तो आप मेंस की तैयारी हमारे साथ शुरू कर सकते हैं कैरवेल एप्लीकेशन पर। हालांकि मेंस का बैच शुरू हो गया, इसमें एक चैप्टर भी निपट गया अर्थमेटिक एडवांस का, लेकिन आप अभी भी कोप अप कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि मेंस पे आप इसी तरीके से जल्दी सवालों को कर पाएं तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। अभी इसके रजिस्ट्रेशन ओपन है। Maths concept king YouTube channel के अलावा भी हमारे 3 यूट्यूब चैनल और हैं। पहला गगन प्रताप मैथ्स जो हमारा मेन यूट्यूब चैनल है, गगन प्रताप टॉक्स, और मैथ्स वंडर इन सेकंड जिसपे गणित की एक मिनट की शॉर्ट्स अपलोड होती हैं। इनमें हर चैनल की अपनी खास बातें हैं, तो मैं हर स्टूडेंट से गुजारिश करूंगा कि आप इन चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ज्वाइन कर लीजिएगा जी। इसके अलावा जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम मैथ्स बाय Gagan Pratap नाम से है, टेलीग्राम भी सेम इसी नाम से, हर एस्पिरेंट के लिए ये जो है ज्वाइन करना मस्ट है। हमारा फेसबुक पेज भी है मैथ्स बाय Gagan प्रताप के नाम से, ट्विटर प्रोफाइल भी है। ये सारे ही सोशल मीडिया जो अकाउंट है वेरीफाइड है, ब्लू टिक लगा हुआ है, तो आप इनको भी ज्वाइन कर लीजिए, हमारे साथ कनेक्ट में रहिए, तो आपका जो है बहुत बेनिफिट होगा और आपको अपडेट भी मिलती रहेंगी।